बिस्मिल्लाइ रह्माल रहीम आज के चप्टर के अंदर हम डालेसिज जैनि सेक्टर के चप्टर नमबर वन होमेस्टेसिस के अंदर हमने डालेसिज और रिनल ट्रांस्प्लांट के बारे में बात करना है के डालेसिज और रिनल ट्रांस्प्लांट सो इससे पहले हमने किड्नी के डिसॉर्डर बढ़ रहे थे जिसके अंदर में में हमने जो पढ़िए सी चीज हैं इसमें किड्नी स्टोन था लाइक मैं लिए स्टोन किड्नी स्टोन भी का जाता है से किड्नी स्टोन था इसके लाव से कीड़नीब है डब किंढंते हो जाता है किंढंते ही इस किक मी नी डिसओ मेरासty यह पसकत कर स nei जूंसे है 스트erstर में य होते हैं बहुत पुरानी हो जाए ठीक इसके से उस आर्गन का सारे का function disturb हो जाए से सो kidney stone या renal failure जब chronic condition में जाते हैं तो जो kidney है its last function kidney का जो function है वो loss its function so kidney का क्योंसा function है बाई क्या करता था kidney हम पीछे पर चिके हैं urine formation थी या फिर हम से कहते हैं filtration filtration of blood so kidney मजएद filtration नहीं कर सकता तो उसके बाद filtration नहीं होगी kidney की kidney cannot do filtration तो उसके बाद हम आपस दो option बहुते हैं say kidney can do filtration so filtration नहीं होगा तो हम इसके बाद या तो हम renal transplant के तरफ जाएंगे kidney को transplant करवाएंगे या फिर second one option is dialysis say dialysis so आज हम इन दोनों के बारे में पढ़ेंगे what is dialysis and renal transplantation and so on so dialysis start करते हैं हमसे बहले dialysis so dialysis is a अब artificial kidney ठीक है इसे हम simple name कह सकते हैं कि डालाइजर जो से ना एक instrument का नाम है dialyzer ठीक है यह क्या है एक artificial kidney अब आप सोच रहेंगे artificial kidney किस किसम का हो सकता है सो अभी हम देखते हैं जी आड़ी किस किसम का हो सकता है लेकिन जो हम इसके जरीए process करेंगे यह नहीं यह तो टैक्नीक है ठीक है ठीक है टैक्निक जिसके दरी हम dialyzer को यूज करेंगे उससे हम dialysis कहा देखेंगे मसलने एक person है ठीक है वो कहलें के उसके kidney काम नहीं करता हम क्या करेंगे उसकी जो clavin subclavin artery है कहलेंगे जो उसके arms के अदर आटरी होते है ठीक है उसमें से हम blood फिर ड्रा करवाएंगे और उसे एक मशीन के अंदर से घुजा रहेंगे pipeline आप नदर आ रहा होगा से यह नहीं आटरी में से blood निकालेंगे and it is pumped into a dialyzer यह सारी dialyzing मशीन है यह फिर डालाइस मशीन यह डालाइसर कहा जाता है सिंगल वर्ड के अंदर अब इसमें क्या होता है कि हम ड्रेस है नहीं पास करेगा ना तो जाहिए पात यह वेश मशीन जोन सा वह डालाइसर जाएगा यह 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 वाल है एक तरफ डायाजिंग फीड है डालाइजिंग। रोड और दूस्य तरफ जो अब लड है। अब ब्लड में जो वेस्ट होता है न, वेस्ट में जो वेस्ट है, वो ज्यादा होता है। और डालाइजिंग फ्लूड के दिन्दे वेस्ट कम होगा। हुँ हम से के 500 यहां पर सो यहां पर वेस्ट कम है सिंप बलड में से जो वेस्व मेट्रल है वह डिफ्यूज आउट होगाario ठीक है या निए क्या काद तो प्लिद वेस्व होगारा वीस्व मेटियरी के की कौन Allsinaud से यूरिया सी ओ एनेश टू वोल टो आइसका राएस से यूरिया है फिर यूरिक एसिड है जै जैनि यूरिया अमूनिया यूरिक एसिड फिर एक्स्ट्रा साल्स भी होते हैं बाद कर जादा साल्स वाड़ी के अंदर ठीक है इसके लावा और निथीन जो जो हमने बीच में यह बाउंडरी होते ना यह बड़ी special boundary होते है इस डालाइजिंग फ्लूड की में यह एक कहलें कि स्लेक्टिवली फर्मियबल होती है इस्लेक्टिवली पर्मिय बोलोगे ठीक है क्या होगा एट डजन्ट अलाओ टु पास ठीक है इए अलाओ नहीं करेगे टू पास गुड के ब्लड मेंसे कुछ गुड मठीरल जोन सा है वो डायाजिजिंग फ्लूड के दर जाए तो यहां पे बैन हो जाएगा तो यह सारा प्रासेस क्या कहलेगा डालहजिंग प्लीम अब यह जो सा बीच में आपरिटर्के इसे हम आटि फिशिल किडिनी कहेंगे यह डालाइसर कहेंगे तिक है डीलेस müaशीन है यह दूसरा सिकते कहेंगे है आज़ आउटफीशल किडिन एक छीज़ है में रखनी है कि ये सारा प्रासेस हो Rossi इन विट्रु इन विट्रो करें वह सब्सक्तों के जाए आुटसाइब दीस से अबकर मादी ग्रृत प्रूरिज अब और यह इन-विट्रोस कहलें के मैथड है कि इस कि बलड को बाढ़ी से बाहर निकाला जाता है और इसको इस प्रसेस को कहते हैं हीमोडायसी अब देखते हैं हम देखते हैं हीमोडायसी की रिएल अप्लिकेशन की नदर आते हैं अब यह आपको मेहन नदर आ रहा है तो पहले से क्या नाम दिया हमने हीमो डायलाइसिस सुरी मेरे स्पैरिंग मिस्टेक हो रही है तो यह इस तरों क्या आपको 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 सामने बंदा भी नदर आ रहा है से यह अब आर्टिफिशिल किडनी साथ डियालाइसिंग मेशीन पड़ी है अब इसके अंदर एक जहां साथ ऑड़ाइसिंग फ्लूड फ्लूड अब और यह दूस्तर चाहिए और यह सारी मशीन इसके रेट ऑफ इंजेक्शन और सारा कुछ कंट्रोल करई यह साथ और यह प करेंगे रिनाल फेलियर का केस है इसको इसको किड्नी काम नहीं करता है उसका अब सब क्लेवेन आर्ड से ब्लड को सीव किया जाता है वापिस सब कीजिए ब्लाइटर होता है तो एक सम्द की हाँ फिल्ट्रेशन का अमल हो गया कंप्ली जो किड्नी का प्राबलम था जो फंक् यहां पर आपको नदर आ रहा है इस टाइम जो डालेजिंग फ्यूड है ना वो एक कहलें कि उसमें भरा जाता है कि उसकी वाइल होती है ठीक है जिस तरह ग्लुकोज वाइल आपने देखियो बाद को पेशन को लगी जाती है नार्मल स्लाइन लगा रहता है तो एक वाइल के डालेजिंग फ्लोड इज इन्जेक्टिद किया जाएगा इंटू परेटोनल गालेटी के इनद़ यूपरेटोन्ल गालेटी के अन्धर हम औलेटूनिय। is intestine intestine के उपए सोस्ष्माल कैपिलरीजियों होती है इस मौनुशीं के लेख चैपिलरीज्ट किनेटवफर्क होता है इसमौल कैपिलरीज आई इस साइट ऑफ ट्रॉनुट्रीशन यह साइट ओफ्विट्रेशन कह लिए हैं ठीक है कि इसमाल चैपिलरीज के मदद से यह डालाइजिंग फ्लूड उसमें से वेस्ट मेटियल को रिमूव करता है अब वह स्माल कैपिलरिस की जो वाल होगी वह स्लेक्टिवली पर्मेबल बेहिवियर शोग करेंगे ठीक है जिसरा हमने पीछे डालाइजिंग फ्लूड की मेंब्रेन की तो डालाइजर क करेंगे जो उसको नहीं अलाओ करेंगे कि वह पास करेंगे जबकि जो वेस्ट मेटियला उसको सिंद्ली डिफ्यूज आउट कर देंगे ठीक है और उसके बाद यहां पर थोड़ा कंप्लीट प्रोसीजर नहीं है कि जिस तरह यह कहने कि क्नेक्शन है पैट्रोल क्याविट यह दो बैग होता है इसके और यह डालासिंग फ्लूट है तो िनीचे ृ के मिलेगए हमें वेस्ट फुल फ्लूड ठीक है यह नहीं होगा यह भी डालेजिंग फ्लूड लेकिन अब इसके अंदर वेस्ट शामिल हो चुका होगा ठीक है याब वेस्ट आपको फिर अंदाद होना च्छे वेस्ट से क्या मुझा है अमोनिया जूरिया जूरिकेस जो इसके लावा एक्सेसरी कहले हैं कि लाइक और क्या हो सकते हैं एक्स्ट्रा वाटर हो सकता है या फिर एक्स्ट्रा सॉल्स तो गहरा ठीक है इस ताँजन्थीन इस तरह के वेस्ट में अब यह एक्जामपल है इसकी जाओ को एक पेशेंट नजर आ रही है इसका किड्नी काम नहीं करता सभी तो पर यह ड नहींट हो जाता है इसकी के अंदर व्यस्ट आ जाता है इसको दूसरे बैग जमा कर दे जाता है और इस दुराण आपको देख सैंगा वो बेट अलाम यह घर के अंदर होसा था फ्रास्स आपके किचन के ख़ corporation बेंघते हैं आ जो यह आइने यह manager होसा है ले Cand Worumo को जाता है और home environment बोद protective बनाना पड़ता है so हमने dialysis पड़ा इसमें दो किसमें पढ़ लिए एक है जी hemo dialysis दूसरे को किसे का का हमने paritonal dialysis ठीक है नाम मैंने नहीं लिखा this is paritonal dialysis ठीक है और दोनों के हमने principal पड़े किस्तरा किस्तरा हो रहे हैं अब हम आगे चलते हैं kidney transplant के पर so kidney transplant very simple कि कुछ patient ऐसे होते हैं जिनका kidney जब function नहीं करता ठीक है नहीं disturb हो जाता है बहुत जाता है so फिर वो अपने kidney transplant करते हैं ठीक है kidney transplant का जो सबसे major step होता है है कि donor required होता है सही है donor भी वो जो कि susceptible हो ठीक है susceptible किसे कहता है यानि जो side reaction ना दे ठीक है यानि जो disturb ना करे body chemistry को ठीक है यानि simply कहें कि matching chemistry होने चाहिए matching body chemistry ठीक है जो donor की chemistry हो वो दूसरे की body से match करने चाहिए example कि है मसला blood group का match करना जुरूरी है ठीक है और कोशी हो निशे के within family हो ठीक है कि family में से donor मिला जाए और फिर ट्रांस्प्लांट करने सबसे पहला जो step होता है donor required होता है जो कि सबसे important step है कि कोई ऐसा person जो अपना kidney donate करना चाहता हो ठीक है हलांके बहुत कम ऐसे कहले हैं कि हमें donor मिलते हैं kidney failure के सब्सक्राइब करें और उनका kidney आके जाके जो कि में ब्लड वैसल हैं जो बाड़ी को ब्लड प्रोवाइड करती हैं और वापिस हर्ड के तरफ लेके जाती है सो उनके साथ एक कहलें कि kidney यहां पर फ्लेस किया गया है ठीक है transplanted kidney अब इसके नहीं सार्जिकल सारा procedure होता है ठीक है kidney transplantation सारा process surgical होता है इसलिए यह बहुत sensitive होता है सभी के infection के chances हो सकते हैं और जो मसला नहीं भी इतना होता वो भी बढ़ सकता है surgery के नस्व से जादा इसकी होते हैं ठीक है so surgical इसकी treatment होती है कि हम donor से kidney receive करते हैं फिर उसको next step में transplant कर देते हैं ठीक है second step क्या हो जाएगा transplantation का कि जो receptor है उसकी body के अंदर transplant कर दिया जाता है यह एक operation के दरी होता है transplant एक surgical operation होता है say so इसमें must क्या चीज़ होती है कि जो donor की body chemistry है it should be matched with the receptors acceptors की जो body chemistry दोनों की match करें मसला blood group होना होना ज़रूरी है फैमिली हिस्ट्री हो ठीक है इसके लावा और भी काफी matching properties होते हैं मसला उसकी जो blood की chemistry है ठीक है जिसमें कहलें के antibodies होती है यहीं blood chemistry में भी इसका involvement होती है blood chemistry भी total match करने चाहिए otherwise यह organ rejection हो साहती है ठीक है अगर यह steps हम नहीं लेते तो transplant rejection होगी transplant rejection में क्या होता है कि जो हमने transplant किया होता organ ठीक है जो भी organ transplant किया है उसके against हमारी body यानि जो acceptor जिसके अंदर transplantation होती है उसकी against body काम करना शुरू करती है like कोई kidney transplant होगा उसका blood group से match नहीं करता तो antibodies बनेंगी antibodies जाके cells को destroy करना शुरू करनेंगी kidney उसके वैसे हम transplant rejection का case कहते है से के जो body's immunity है ठीक है body की immunity वो destroy कर देती है ठीक है start destroying destroying the transplanted transplanted part of the body ठीक है transplanted organ के रहें जिसना kidney example है कर सकते हैं so transplantation की बहुत सी types like level transplant होता है heart transplant भी हो चुक है और kidney transplant तो बहुत पहले से हो रहा है so अगर body की जो immunity है वो destroy करना शुरू कर दे उस transplanted organism transplant rejection का case कहते हैं so यह आज यहां तक हमने आज बढ़ना था इसके अंदर हमने इसके अंदर हमने मेशीन इस्तवाल की फिर peritonal dialysis जिसको हम घर में बैठके भी कर सकते हैं जिसको डालाजिंग फ्यूट परिटोनल cavity के दार इंटर कराए जाएगा और उसके बाद उसका वेस्ट रिमूव हो जाएगा है और यह फिरे इंटरस्टायम के स्माल कैपिलिस जी वह आज कहलेंगे के स्लॉक्त करेंगे मेंब्रेंड दिसमें से मतरियल ज़ोंसा है और पर अक्स्पोर होगा यह फ्यूट हमने थ्में यह इस तरह इस तरह के ब्लड की फिल्ट्रेशन होती है सो नेक्स्ट चेप्टर के अंदर हम आगले टापिक्स कवर करेंगे सा आज के लेक्चर में हमने डारेसिस और जीनल ट्रांस्प्लाटेशन के बारे में पड़ा है झाल सकता है झाल झाल झाल